इस समिधान जब बाबा साहब डाक टम बेट करने बनाया तो मेरे दादा जी वहाँ थे एक रात को रुके थे उन्होंने देखा कि रात में लाइट जली हुई है आधी रात गुज़र शुकी है तीन चार बजे का समय है बाबा साब के जो खिरकी थी उसमें लोही की जाली लाइट जली है उच्छता हुई कि देखें आकर बाबा साहब इतनी रात में कर क्या रहे हैं तो उन्होंने एक जुगाड किया जुगाड तो आप समझते हैं ना वो एक जाडू किसी उठा के ले आए उन्होंने लोही की जाली में डालके पर्दा सरका के देखा अरे बाब मैं डाट नहीं खाऊंगा तुम ही पूछो बाबा साहब से हाज जोड के दादाजी ने पूछा कि हमने देखा ऐसा ऐसा आप कर रहे तो तुम कैसे देखा बात तो ठीक है अरे वो तांग में दर्द होता था डाक्टर ने बताया तांग को उपर रखेंगे तो ये आपका अबलट जो इसका है वो डाउन वर्ड उसका फ्लो हो जाएगा दर्द दूर हो जाएगा वही हुआ अरे जब तक मैं अपना टांग उपर रहा मैं दर्द से मुझे मुझे मुक्ती मिली रही मैं कुछ लिख लिया ना कुछ पढ़ लिया ना तो ये बाबा साहब डांग टम जबकि हम भी इंसान थे तो आज हमें इस काबिल अगर बनाया है कि मैं SM टेलिविजन पर अपने रिड़ वेकता से विचार रख रहा हूं तो बाबा साहब डांग टम बेट करकि उस निश्वार्थ भावना के कारण हम पहुँचे वो भावना बाबा साहब डांग टम लिच में जितने भी हमारे विरोधियों के शड्यंत्र आते हैं वो जंता ही उनको सुविकार करती है